Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए ये केले के चिप्स की रेसिपी। तो इसको हमने अच्छे से धो लिया है और पोंछ लिया है। तो चलिए इनको देखते हैं कि कैसे बनाना है। तो चिप्स बनाने के लिए हमने ली है एक कटोरी और इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच के करीब नमक। और अब हम डाल लेंगे थोड़ा सा पानी और नमक और पानी को हम अच्छे से घोल लेंगे। तो जब तक ये घुल के तैयार होता है तब तक हम चिप्स काटने की तैयारी कर लेते हैं। तो ये फ्रेंड्स हमने केला ले लिया है और इसको हम ऐसे ऊपर से थोड़ा सा काट देंगे और नीचे से थोड़ा सा काट देंगे और फिर इसको अच्छे से छील लेंगे। तो हमें इस तरह से इस केले को छील लिया है और ये ले ली हमने कढ़ाई जिसमें कि डाला है हमने तेल। और जब तक कि हमारा तेल गरम होगा तब तक हम चिप्स काट के तैयार कर लेते हैं। तो इस तरह का हमने एक चिप्स मेकर ले लिया है और, और इसी से हम चिप्स को काट लेंगे। आप अगर चिप्स मेकर नहीं है तो चाकू से भी काट सकते हैं, पर ध्यान रहे कि ये चिप्स पतले ही कटने चाहिए। तो ये देखिए ये काफ़ी पतले चिप्स कट के तैयार हो रहे हैं। तो चलिए हम प्लेट में काट लेते हैं। आप डायरेक्ट कढ़ाई में भी इनको काट सकते हैं, पर कढ़ाई में थोड़ा डर रहता है कि अगर ज़रा सा भी आपका हाथ हिला और कढ़ाई पलट गई तो फिर दिक्कत हो सकती है। तो इसलिए मैं इसको प्लेट में ही काट रही हूँ। तो ये देखिए हमने ये एक केले को पूरा काट लिया है और एक केले के चिप्स काट लिए हैं पूरे। तो चलिए इनको फ्राई करते हैं। तो इस तरह से हमें एक एक करके डालना है, सारे इकट्ठे नहीं डालना है, नहीं तो ये चिपक जाएंगे और फिर अच्छे से फ्राई नहीं होंगे। तो इनको अलग-अलग करके डालना है और जो गैस का फ्लेम है वो हमें बहुत स्लो ही रखना है, जिससे कि ये धीमे-धीमे फ्राई हों और अच्छे कुरकुरे फ्राई हों। तो इस तरह से मैं जितने इसमें आएंगे चिप्स एक बार में उतने मैं डाल रही हूँ।
तो इस तरह से हमें पलटते हुए इनको अच्छे कुरकुरे होने तक सेक लेना है। तो जब ये थोड़े से फ्राई हो जाएं तब हम इसमें डालेंगे जो नमक का पानी हमने बना के रखा है। तो इससे होगा ये कि चिप्स नमकीन भी हो जाएंगे और जो कढ़ाई का टेम्परेचर है जो ज़्यादा हो जाता है वो भी लो हो जाएगा। तो जब पानी आप डालें तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि वो उसके छींटे आपके ऊपर ना आए, तो बहुत ध्यान से पानी डालें। तो ये मैं डाल रही हूँ इसमें आधा चम्मच के करीब पानी। तो इससे हमारे चिप्स भी नमकीन हो जाएंगे और कढ़ाई का जो तेल का टेम्परेचर है वो भी थोड़ा लो हो जाएगा। और ये देखिए हमारे चिप्स बनके तैयार हो गए हैं। ये थोड़े-थोड़े से, ये देखिए कलर भी इनका चेंज हो गया है और ये बहुत ही ज़्यादा हल्के हो गए हैं। तो इससे आपको समझ में आ जाएगा कि चिप्स फ्राई हो गए हैं। और इनको हम निकाल लेते हैं एक टिश्यू पेपर के ऊपर, जिससे कि सारा तेल इस टिश्यू में आ जाएगा। आप चाहें तो एक नीचे प्लेट रखकर ऊपर छलनी रखकर उस पर भी निकाल सकते हैं, जिससे कि सारा तेल आपका कटोरी में आ जाएगा। तो इसी तरह से हम सारे चिप्स को फ्राई कर लेंगे। तो एक बार के चिप्स मैंने तलकर तैयार कर लिए हैं और अब चलते हैं ये सेकेंड राउंड के भी चिप्स डाल लेते हैं और इनको भी फ्राई कर लेते हैं। और ये banana chips बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, तो एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो ये देखिए हमारे दूसरे राउंड के भी चिप्स बन के तैयार हो गए हैं। तो आप चाहें तो इनको ऐसे ही खा सकते हैं और अगर चाहें तो मेरी तरह कुछ मसाले मिक्स करके भी इनको खाए खाए जा सकते हैं। तो चलिए हम इनमें डालते हैं कुछ मसाले जो कि मेरे पास हैं। इससे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये चिप्स कितने क्रिस्पी बने हैं। तो एक चिप्स मैं इनको तोड़ के दिखाती हूँ कि ये चिप्स कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना है। तो ये देखिए। तो चलिए इनमें मसाले डाल लेते हैं। तो मैं इसमें डाल रही हूँ ये oregano थोड़ा सा, थोड़े से मेरे पास सूखे पुदीना के पत्ते हैं तो मैं उनको भी डाल रही हूँ इसमें। तो ये डाल देंगे हम पुदीना के पत्ते। थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें चाट मसाला। तो ये मैं चाट मसाला भी इसमें डाल रही हूँ और अलग से नमक डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, इसमें नमक ऑलरेडी बहुत है। तो ये चटपटे से चिप्स की रेसिपी आपको कैसी लगी? उम्मीद करती हूँ कि अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।